हाय फ्रेंड्स, ठाकुर इलेक्ट्रिकल के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपको Eddy Current के बारे में बताऊंगा कि Eddy Current क्या होता है और Eddy Current लॉसेस क्या होते हैं। तो इन सब टॉपिक्स के बारे में इस वीडियो में आज बात करेंगे। Eddy Current क्या होता है? Eddy Current को हम भंवर धारा या फिर फोकल्ट करंट भी कहते हैं। पहले बात कर लेते हैं what is eddy current. Eddy current क्या होता है? जैसे कि हम जानते हैं कि फैराडे का जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का जो लॉ बोलता है वो कहता है कि जब हम किसी मैग्नेटिक फील्ड के बीच में कंडक्टर को या फिर कंडक्टर के चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड को घुमाएंगे तो कंडक्टर में ईएमएफ पैदा होती है। यानी कि कंडक्टर या मैग्नेटिक फील्ड इन दोनों में से किसी एक को घुमाने से क्या होगा, कंडक्टर में ईएमएफ पैदा होगी। तो यदि धा-, यदि हम किसी कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखकर घुमाते हैं तो उसमें ईएमएफ पैदा होती है। उस ईएमएफ के कारण कंडक्टर में जो है करंट फ्लो होने लगती है। इसी करंट को क्या कहते हैं, Eddy Current या फिर भंवर धारा कहते हैं। ये जो Eddy Current पैदा होती है ये हीट के रूप में यानी कि ऊष्मा के रूप में पैदा होती है, जिसके कारण जो कंडक्टर होता है मैग्नेटिक फील्ड में जो कंडक्टर घूम रहा है या फिर जिस कंडक्टर को हम घुमा रहे हैं उसकी जो स्पीड है वो कम हो जाती है Eddy Current लॉसेस के कारण। तो ये एक लॉस हो जाता है, यानी कि हमारे कंडक्टर की जो स्पीड है वो कम हो जाती है और एक क्या होता है, एक उसमें हीट उत्पन्न हो जाती है। ये जो है Eddy Current के लॉस है। Eddy Current क्या हुआ, जब हम किसी कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड के बीच में घुमाएंगे तो उसमें ईएमएफ पैदा होगी। ईएमएफ के पैदा होने से उसमें करंट फ्लो होगा। तो जो ये करंट फ्लो होगा कंडक्टर में ये होगा Eddy Current. Eddy Current loss क्या होगा, Eddy Current loss होगा कंडक्टर की जो स्पीड है वो कम होगी। एक तो ये हो गया लॉस। एक होगा जो करंट पैदा होगी वो हीट के रूप में पैदा होगी, यानी कि हमारा जो कंडक्टर है वो गर्म होगा। दूसरा लॉस ये हो गया। तो ये इसके लॉस है एडी, यानी कि ये Eddy Current loss हो गया। तो Eddy Current loss हमेशा जो है पदार्थ की मोटाई के वर्ग के और फ्रिक्वेंसी के वर्ग के समानुपाती होता है, यानी कि जितना मोटा, उम, कंडक्टर यूज़ करेंगे उतनी ज़्यादा जो है Eddy Current भी हमारा बढ़ेगा और फ्रिक्वेंसी भी जितनी हम उसको बढ़ाएंगे Eddy Current loss भी बढ़ते जाएंगे। और जो पदार्थ की रेजिस्टिविटी है, यानी कि जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा उतना कम Eddy Current loss होगा, यानी कि पदार्थ की रेजिस्टिविटी के विलोमानुपाती इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है Eddy Current. इसको हम कह सकते हैं Eddy Current loss is directly proportional to frequency या फिर पदार्थ की मोटाई के वर्ग के समानुपाती और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू रेजिस्टिविटी। तो Eddy Current loss का उपयोग कहाँ होता है? दूसरा है use of eddy current. Eddy current का यूज़ कहाँ होता है? Eddy Current, जो Eddy Current का यूज़ भी बहुत सी जगह पे होता है, जैसे कि एनर्जी मीटर में। एनर्जी मीटर आपने देखे होंगे घरों में जो मीटर होते थे पुराने ज़माने में जो यूज़ होते थे उनमें Eddy Current का यूज़ होता था। उसमें इस तरह से एक मैग्नेटिक मैग्नेट होता था इस तरह से, और उसके बीच में एक इस तरह से एल्यूमिनियम की डिस्क होती थी। तो इस एल्यूमिनियम की डिस्क की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए इसमें Eddy Current का यूज़ किया जाता था। एक होता है ऑटोमेटिक स्टार्टर में और एक होता है मूविंग कॉयल मीटरों में, यानी कि जो मीटर्स होते हैं हमारे मूविंग कॉयल टाइप के, चाहे वोल्ट मीटर हो गया, एम मीटर हो गया, उसमें क्या होता है, उनमें उन मीटरों में तीन प्रकार के बल हमारे वर्क करते हैं। एक होता है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, तीन प्रकार के टॉर्क उसमें वर्क करते हैं। एक होता है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, एक होता है कंट्रोलिंग टॉर्क, एक होता है डैम्पिंग टॉर्क। तो जो डैम्पिंग टॉर्क होता है उसमें Eddy Current का यूज़ होता है, यानी कि Eddy Current डैम्पिंग, तो उसमें Eddy Current का यूज़ होता है। इनके बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कौन कौन से इसमें टॉर्क होते हैं मीटरों में यूज़, मीटर के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा। और इसमें जो Eddy Current से हानियाँ क्या होती है, demerits of Eddy Current, Eddy Current की हानियाँ। तो जनरेटर मोटर के आर्मेचर तथा ट्रांसफार्मर में गर्मी पैदा होती है। जनरेटरों में, मोटरों में और ट्रांसफार्मर में इसके लॉस होते हैं क्योंकि वो गर्म हो जाते हैं। किसके कारण? Eddy Current के कारण। Eddy Current जनरेटर और मोटर में क्या है, जो आर्मेचर है वो मैग्नेटिक फील्ड के बीच में घूमता है। एक तो Eddy Current से आर्मेचर की स्पीड कम होगी और दूसरी आर्मेचर में हीट उत्पन्न होगी, गर्म होंगे, और ट्रांसफार्मर भी, उसमें भी Eddy Current के कारण जो है हीट पैदा हो जाती है, गर्म हो जाता है ट्रांसफार्मर। अगला टॉपिक है मिनिमाइजिंग दी Eddy Current, यानी कि Eddy Current को कम करना। Eddy Current loss को कैसे कम कर सकते हैं? Eddy Current को कम करने के लिए ठोस लोहे की जगह, जैसे कि जो आर्मेचर होते हैं उनको कैसे बनाया होता है, लैमिनेटेड करके। लैमिनेटेड स्टील, वैसे तो स्टील के बने होते हैं, स्टील की लैमिनेटेड पत्तियों से, यानी कि उसमें एक गोल सॉलिड पीस का यूज़ नहीं किया जाता, उनको लैमिनेटेड करके, यानी कि ऐसी बारीक बारीक पत्तियाँ होती है उसको जोड़, उनको पत्तियों को जोड़ के आर्मेचर बना होता है। एक सॉलिड यानी कि सॉलिड पीस का यूज़ उसमें नहीं किया जाता है, क्योंकि क्यों क्योंकि जो लैमिनेटेड पत्तियाँ होती है उनसे क्या होता है, Eddy Current लॉसेस कम होते हैं, यानी कि एक पत्ती से दूसरी पत्ती में जो हीट होती है वो इसमें नहीं जा पाएगी, और जो हमारा मैग्नेटिक जो सर्किट है, मैग्नेट है, वो चुंबकीय सर्किट इसमें पूरी तरह से मतलब कंप्लीट होगा। मैग्नेटिक लाइंस को ये फ्लो होने देंगी, लेकिन जो हीट इस पत्ती में प्रोड्यूस हो रही है Eddy Current के कारण वो इस पत्ती में नहीं जा पाएगी। इससे क्या होगा, जो हमारा Eddy Current loss है वो कम हो जाएगा, हीट कम पैदा होगी। इन पतली पतली पत्तियाँ, जो ये पतली पतली जो इसमें पत्तियाँ यूज़ होती है, इनको क्या कहते हैं, लैमिनेशंस कहते हैं। इस प्रकार की पत्ती से क्या होता है कि Eddy Current दूसरी पत्ती में नहीं जा सकती, जो हीट है यहाँ से यहाँ तक नहीं जा सकती और चुंबकीय रेखाएं इसमें से आसानी से फ्लो हो सकती है।
आपने देखा होगा ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर की कोर भी कैसी बनी होती है, लैमिनेटेड पत्तियों की, सिलिकॉन स्टील की लैमिनेटेड पत्तियों से बनी होती है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक Eddy Current के ऊपर। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video.